So finally guys, अभी हमारे पास एक फ़ोन आया हुआ है Redmi का और ये है Redmi seven A। और जब आप इस फ़ोन को चालू करते हैं तो यहाँ पे सबसे पहले मैं स्विच ऑफ कर देता हूँ। ये Redmi का सेवन ए मॉडल है और इसके अंदर प्रॉब्लम ये है कि ये फ़ोन जब भी आप चालू कर रहे हो, जैसे ये स्विच ऑफ फ़ोन है और मैं जैसे इसको चालू कर रहा हूँ, जैसे ये फ़ोन चालू हो रहा है देखिए यहाँ पे कुछ इस प्रकार का मैसेज हो रहा है, the system has been destroyed और press power button to shut down, यानी कि पावर बटन दाब के इसको शट डाउन करिए और इसको जैसे ही पावर बटन फिर दबा रहे हैं ये फ़ोन शट डाउन हो जा रहा है। यानी कि आप जितनी मर्जी ट्राई कर लीजिए बस इसी प्रॉब्लम में जाएगा, बार बार इसी तरह का इसमें प्रॉब्लम आ रहा है। तो अभी इसका सोल्यूशन हम करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये फ़ोन Redmi seven A है और इसके अंदर जो सी पी यू लगा है वो Qualcomm का लगा है। और आप अगर इसका बूट की देखेंगे तो यहाँ पे लिखिए बूट लिखा हुआ है और यहाँ पे इसका ई डी एल पॉइंट है बूट की। तो इसी को हमें शॉर्ट करके इसको हमें केबल कनेक्ट करना है। तो मैं आपको एक बार इंटरनेट पे पहले सबसे पहले तो ये बता दूं कि यहाँ पे देखिए मैंने इसको खोल रखा है। यहाँ पे देखिए आपको ध्यान से दिख रहा होगा इसका बूट की यहीं पे है, ये सेकंड पत्ते के पास। और यहाँ पे मैं इसका फ्लैश फाइल सर्च किया हूँ, देखिए Redmi seven A flash file, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा Redmi seven A M I U twelve version flash file. और यहाँ पे रिपेयर my mobile का फर्स्ट वेबसाइट है जो कि सबसे बेहतरीन साइट है, मुझे तो सबसे बेहतरीन लगता है। तो इसको मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है, बट आप यहाँ से जाकर और यहाँ पे सबसे लेटेस्ट वाला ये वाला डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो ये दोनों काम हमारा हो चुका है और हमारा फ्लैश फाइल ऑलरेडी हमने लोड कर लिया है। तो डाउनलोड किए हैं तो हम चले जाते हैं अपने डाउनलोड में और यहाँ पे हमारा फाइल ये रहा, ये मेरा फाइल है। इसको मैं अपने डेस्कटॉप पे ले ले आता हूँ और यहाँ से ला करके इसको मैं एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। थोड़ा सा समय लगेगा यहाँ पे एक्सट्रैक्ट होने में। इसके बाद इसकी एक फाइल बनेगी। फाइल बनने के बाद से हम इसको फ्लैश करेंगे। इसको आप दो तरीके से फ्लैश कर सकते हैं। एक तो आप अपने umt से कर सकते हैं अगर आपके पास umt है तो, और अगर आपके पास umt नहीं है तो आप एक क्यूबसेट करके आता है, मैं आपको सर्च करके यहाँ पे दिखाई दे रहा हूँ। ये देखिए ये रहा हमारा क्यूबसेट टूल। इसको आप यहाँ से डाउनलोड करके, और ये एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ से यहाँ फिर यहाँ से Qualcomm supported tool है, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। और डाउनलोड करने के बाद से इस वेबसाइट में आप चले जाइए, देखिए बहुत सारे इसमें वर्जन है, न्यू वाला वर्जन है, इसको आप डाउनलोड कर लीजिए यहाँ से। और डाउनलोड करने के बाद से आपको एक चीज़ और डाउनलोड करनी है, वो है Qualcomm flash file, sorry Qualcomm flash file तो मैंने बता दिया था। एक चीज़ डाउनलोड करना है Qualcomm U S B U S B driver, तो एक इसको आपको डाउनलोड करना है। तो ये वाला एक यू एस बी ड्राइवर आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। तो ये तीन चीज़ की ज़रूरत है आपको, इसके अलावा कोई भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। एक Qualcomm का फ्लैश फाइल, दूसरा Qualcomm U S B driver और तीसरा ये टूल। ये तीन चीज़ चाहिए। इसमें से टूल का काम है इस फोन को फ्लैश करना, एक तरह का एक सॉफ्टवेयर है जिससे किसी भी Qualcomm C P U वाले फ़ोन को हम फ्लैश कर सकते हैं। और हर फोन में सी पी यू जो लगा रहता है वो दो तीन कंपनी का आता है, या तो स्पेक्ट्रम का होगा या फिर मीडियाटेक या फिर Qualcomm।
ये बेसिक चीज़ों से मैं बता रहा हूँ, जिनको पता है वो तो सब जानते हैं, बट जब तक ये इंस्टॉल हो रहा है तब तक मैं आपको बता दे रहा हूँ, जब तक ये एक्सट्रैक्ट हो रहा है, जो लोग नए हैं उनके लिए। तो यहाँ पे एक टूल चाहिए जो कि आपका umt है तो अच्छी बात है, umt आप अगर परचेज कर सकते हैं तो उसको कर लीजिए, उससे आप अनलॉकिंग वगैरह बहुत आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर नहीं है तो आप क्यूसेट डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद से उससे भी आप इसको फ्लैश फाइल उसमें डाल के उसको फ्लैश कर सकते हैं। प्रोसेस दोनों का सेम है, दोनों में फ्लैश फाइल की एक फाइल बनी रहती है वहाँ पे। जैसे मान लीजिए कि मेरे पास umt है तो यहाँ पे प्रोग्रामिंग का है, यहाँ पे टिक मार्क लगा के मैं यहाँ पे जैसे ही फाइल सेलेक्ट करूँगा यहाँ पे फाइल खुलेगा और इसकी फाइल जो एक्सट्रैक्ट हुई है, यानी कि यहाँ पे देखिए ये रहा मेरा फाइल, इसको मैं खोलता हूँ तो ये देखिए यहाँ पे एक फाइल बन गई है और यहाँ पे इसका फ्लैश फाइल आपको मिल जाएगा। तो वैसे ही सेम अगर मैं यहाँ पे आपको टिक करता हूँ और डेस्कटॉप पे जाता हूँ तो मैंने डेस्कटॉप पे मेरा फाइल यहाँ पे एक्सट्रैक्ट हुआ है, आ, ये रहा। तो ये देखिए मेरा यहाँ पे रो प्रोग्राम आपको मिल गया एक थाने रो प्रोग्राम जीरो, इसको आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा, ये देखिए तो आपका अनेबल हो गया। अब आप यहाँ से फ्लैश पे दबा के इसको फोन को फ्लैश कर सकते हैं। सेम क्यूसेट में भी ऐसा ही है, सेम प्रोसेस है, बस फाइल लोड करके आपको फ्लैश पे क्लिक करके या फिर उस पर डाउनलोड का ऑप्शन आएगा या फिर फ्लैश का ऑप्शन होगा, उस पर क्लिक करके केबल लगाइए, एडियल पॉइंट को शॉर्ट करके आपका फोन फ्लैश हो जाएगा। इससे पहले आप जो लोग नए हैं उनको बता दूं कि उसमें यूएसबी ड्राइवर इंस्टॉल कर लीजिए, जो मैंने आपको बताया था। यूएसबी ड्राइवर का काम ये होता है कि आपका जो फोन है ये फोन आपके कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाए डायरेक्टली, इसका सीपीयू इस कंप्यूटर से कनेक्ट हो जाए, इसके लिए हम फ्लैश यूएसबी ड्राइवर का यूज करते हैं। और फ्लैश फाइल इस फोन का जो फाइल होता है, जिसके जिस फाइल पे ये फोन पूरा रीड करता है, जिस पे ये चलता है, इसका पूरा फंक्शन, इसका जो सॉफ्टवेयर होता है वो इस फ्लैश फाइल के माध्यम से हम इसमें चढ़ाते हैं। तो ये फाइल हो गया। और दूसरा ये टूल है जिसकी मदद से हम इसको फ्लैश करते हैं। तो ये टूल का काम है इसको फ्लैश कर देना, फाइल का काम है इसमें सॉफ्टवेयर का रनिंग चलना, और इस यूएसबी ड्राइवर का काम है इस फोन से कनेक्ट होना। बस ये तीन चीज है। इसके अलावा अब हम इसको फ्लैश कैसे करेंगे ये हम जानने वाले हैं। तो इसके लिए हम अपना आ, मैं अपना लैपटॉप नीचे कर लेता हूँ। सबसे पहले तो आपको दिखा दूँ, तो इस फोन को सबसे पहले आपको पीछे से खोल लेना है, जो कि मैंने पहले से खोल रखा है। खोलने के बाद से आपको नट वगैरह खोल के यहाँ पे इस फोन को इस कंडीशन में लाना है। इसको इसका बैटरी पीने के बाद निकाल के वापस लगाना है ताकि ये फोन स्विच ऑफ हो जाए, या फिर आप स्विच ऑफ कर लीजिए। Then इसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे इस टूल को जैसे मैंने बताया इस तरह लोड करने के लिए, तो यहाँ पे लोड हो चुका है ऑलरेडी। यहाँ पे फ्लैश पे क्लिक कर देना है और फ्लैश पे क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे ये जो चार्जिंग पिन है इसको यहाँ पे इस दोनों पॉइंट को जो इसका बूट की है इसको शॉर्ट करके लगाना है, जिससे कि ये पोर्ट बनेगा। तो यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये मैंने इसको शॉर्ट किया और यहाँ पे केबल लगा दिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा पोर्ट बन चुका है और फोन कनेक्ट हो चुका है। अब हमारा फोन फ्लैश होगा, थोड़ी देर में आपको इसका रिजल्ट सामने देखने को मिलेगा क्या है रिजल्ट। तो अभी फ्लैश होने का वेट करते हैं, फ्लैश होने में थोड़ा फोन समय लगेगा इसको फ्लैश होने में, तो हम थोड़ी देर वेट कर लेते हैं।
तो पहले कैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो फ़ोन है, यह मैं थोड़ी देर वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड कर दिया था ताकि आपका जो समय है वो कम से कम लग सके। और अभी ये फ़ोन खुल चुका है और अभी देखते हैं कि हमारा प्रॉपर फ़ोन खुलता है कि नहीं खुलता है, अभी क्या है कंडीशन, अभी ये तो मैं बता नहीं सकता, बट अभी चेक करके देखते हैं। फिलहाल यहाँ पे जो जो इसमें सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम आ रहा था वो तो हट चुका है, वो तो कंफर्म आप देख सकते हैं। और रेडमी लिखने के बाद से तुरंत ही वो आ जा रहा था, यदि सिस्टम इसका क्रैश करके कुछ प्रॉब्लम आ रहा था, बट वो अभी प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। और यहाँ पे अभी सक्सेसफुली ये फ़ोन म्यू लोगों तक चला गया है। अब इसके अगर आगे आ, मतलब यहाँ से रुका रह रहा है या फिर खुलता है, ये तो अब देखने के बाद ही समझ में आएगा। अगर खुलता है तो अच्छी बात है और नहीं खुलता है, रुके रह रहा है, तो उसका भी बहुत सारा सोल्यूशन है, उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उसका भी सोल्यूशन मैं बता दूंगा। क्योंकि अगर इस प्रॉब्लम में अगर आप फंसते हैं तो यहाँ से भी आपको एक फ्लैश इसको दोबारा करना पड़ सकता है, या फिर आप एक बार umt से इसको पूरा अनलॉकिंग करके भी देख सकते हैं। बट मुझे नहीं लगता है कि ऐसा होगा, देखते हैं थोड़ी देर वेट करके खुलता है कि नहीं खुलता है। बाकी हमारा सारा प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है और बहुत ही आसान तरीके से हमने इसको इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। जब तक ये फ़ोन खुल रहा है जब तक मैं आप लोगों से कहूँगा कि जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतनी अच्छी अच्छी नॉलेजफुल वीडियो लेके आता हूँ। और यूट्यूब पे तो आजकल मतलब कुछ अलग ही चल रहा है, नॉलेज के लिए यूट्यूब बना है और यहाँ पे लोग कुछ भी करके और फालतू का उस पर बहुत सारे व्यूज़ आ रहे हैं, फालतू की वीडियो बन रही है उस पर व्यूज़ दबा के आ रहा है, मतलब चल रहा है उनका वीडियो। और हम इतनी मेहनत करके नॉलेजफुल वीडियो बना रहे हैं उस पर कोई सपोर्ट नहीं करता है और वो वीडियो देखते हैं और आगे निकल जाते हैं। भाई आप लोग सपोर्ट नहीं करोगे तो हम कैसे, हम क्या करेंगे? हम भी फिर सोचेंगे कि फिर हम भी ये सब नॉलेजफुल वीडियो छोड़ के और हम वही सब काम करते हैं जिस पे व्यूज़ आते हैं। तो हमको व्यूज़ नहीं, हमको नॉलेज शेयर करना है और आप लोग जब सपोर्ट करेंगे तब तो हम अच्छा से अच्छा नॉलेज शेयर कर पाएंगे। तो बस यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि आप लोगों के लिए मैं इतनी बेस्ट वीडियो बना पाऊँ और, और अच्छे से अच्छा कंटेंट दे पाऊँ। तो फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जो फ़ोन है बिल्कुल परफेक्ट कंडीशन में चालू हो चुका है। और अभी यहाँ पे ये देख सकते हैं आप, बिल्कुल इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप ध्यान से देखने की कोशिश करिए। तो बस इस तरीके से आप इसको फ्लैश करके आप सही कर सकते हो। यहाँ पे ये फ़ोन थोड़ा चार्ज नहीं था जिसकी वजह से मेरा फ़ोन वहाँ पे म्यू लोगों पे रुका था बहुत देर तक, एक्चुअली चार्ज नहीं होने की वजह से।
ये फ़ोन ऑन नहीं हो रहा था। तो फिलहाल मैंने थोड़ा चार्ज किया तो इसके बाद ये फ़ोन ऑन हो गया। और यहाँ पे देखिए twelve point five version mu का यहाँ पे हमने इंस्टॉल कर दिया इस फ़ोन में, और ये फ़ोन एकदम परफेक्टली वर्किंग कंडीशन में आपके सामने चालू हो चुका है। अभी यहाँ पे बस अपना कंट्री वगैरह सेलेक्ट करके हम फ़ोन को चालू कर लेते हैं फटाफट से, और जो इसमें प्रॉब्लम आ रही थी वो प्रॉब्लम अभी ख़त्म हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से मैंने इसके इस प्रॉब्लम को ख़त्म कर दिया और ये बिल्कुल फ़ोन वर्किंग कंडीशन में चालू हो चुका है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो नॉलेजफुल वीडियो है आपको बहुत पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, और अगर आप इसी प्रकार के वीडियो हमेशा देखते रहना चाहते हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो थोड़ी देर हम वेट करते हैं और इसका सारा सेटअप कर लेते हैं अभी हम।